क्रिष्णा निधी क्लब हाउस तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक सुम्दर सी कहानी बताने वाला हूँ जिसका नाम है बैल और चूगा एक दुपहर एक बैल खेतों में सो रहा था सम माइस वर प्लेइंग हाइड और सीट कुछ चूहे लुका चूपी खेल रहे थे और माउस प्लेफुली रैन ओवर दा स्लीपिंग बुल्स है एक चूहा खेल खेल में सोय हुए बैल के सिर पर जाके दौरने लगा दा बुल वोक अप एड चार्ज एड दा माउस जो बैल था वो उट गया अचानक से और वो चूहे को घूते रहा दा बुल शाउते यू टाइनी थिल्ड हाव डैर यू डिस्टर्ब मी तुम छोटी सी चीज तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे डिस्टर्ब करने की बुल ने चिलाते हुए कहा I am sorry Mr. Bull ग्राइड दा माउस in a small voice जो चूहा था उसने बैल से रोते हुए आवाज में कहा मुझे माफ कर दो मुझे माफ कर दो पर दा बुल वो बहुत गुसे में था और वो बैल बहुत गुसे में था और वो चूहे के पीछे डॉडने रगा उसके सीम से मारने के लिए दो फ्रिटेंड माउस राइड पर इस लाइफ येर और वो डरा हुआ चूहा अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगा बट दबुल केप चेजिंग हिम पर वो बैर उसके पीछे ही पड़ा हुआ था I will kill you He roared in the mad rage मैं तुम्हें मार डारूँगा उसने चिलाती हुई आवाज में कहा सड़नी अ माउस केम अप तो अब ओल अचानक से वो माउस था एक दिवार के पास आकर पहुँचा Seeing a hole in it, he slipped through जो चूहा था, उसने दिवार में एक खड़ा देखा तो वो उसके अंदर भाग गया The bull smashed his horns against the wall as he kept chasing the mouse जैसे ही बैल चूहे को पकड़ रहा था वो जाके दिवार पर टकड़ाया और उसके सीन तूट गए आह, cried the bull in great pain बैल जोर-जोर से चीखने लगा आह, आह, the mouse escaped और वो चूहा बच गया The moral of the story is Anger makes you do foolish things तो इस काली से हमने क्या सिखा के गुसा हमेशा हम से बेवकूफी वाले काम करवाता है तो कभी भी गुसा मत करना So I hope you enjoyed listening the story So we will meet in the next video with a new topic Till then, thank you, bye bye Hope you like my video Please subscribe and like to our channel Thank you, bye bye